खोबर पिलीबीज जुन पसे जा मेल ओवर राम संकर ग्राम पंचायद गोरा में डाग खर का सर्वे के दौरा डाग पोश्ट दूसरे घर बरामद हुआ खाना सहरा मोतरी शेतर ग्राम पंचायद गोरा में डाग घर की सिकायद पिलीबी से आई मेल ओवर राम संकर ने गाउ में डाग घर की सर्वे के दौरा जास में डाग का सारा काग जात तूसरे के घर पर पर परामद हुआ ग्रामगोरा के ही स्रीपाल डागर में तैना थे जिससे ग्रामण अपने सुविना के लिए आप आए जरूरी कागजाद डागर में लोग फेचते हैं लेकिन स्रीपाल अपनी मनमाने से जहां तहां ग्रामणों के जरूरी कागजाद दे देते हैं लेकिन बहकागजाद ग्रामणों तक नहीं पहुँच पाता गमनो को इससे काफी परिसानिक सामना करना पड़ रहा है जब इसकी सिकाइप गमनो ने अतकारों से की तो जांच करने के लिए मेल उवर रामसंकर गऑं में जांच के लिए आए गमनो से पुसथाश की तो गमनों ने बताया श्रीपाल ने डागघर में सामान ना रखने पर दूसरे के घर पर काफी मातरा में कागजाद ATM, पास्बुक, चेकबुक वा कई जरूरी कागजाद दूसरे के घर पर रख देते थे जिससे जरूरी कागजाद ना मिलने पर ग्रामेंट परिशान रहते थे जब सर्वे करने के लिए गाउ में राम संकर आये तो ग्रामनों को इसकी भनक लगी की डागर की जाज गाउ में हो रही है तो काफी संक्या में लोग इकठा हो गया और लोगों ने बताया कि श्रीपाल अपनी मनमाने से हमारे कागजात नहीं पहुचाते थे इसे कामकास में काफी बादा होती थी ग्राम गोरा साबिन ने बताया कि मेरे ग्राम गोरा में डाग का वितरन है श्रीपाल के दोरा डाग खर से नहीं किया जा रहा है किसी की डाग कहीं रख देते हैं जिससे गाउवालों की डाग घर से नहीं मिलती इसे हम लोगों निके काफी परिसानियों का सामना करना पड़ता है जिसके कारण हमारे बहुत से काम रुके ही पड़े हैं जिसमें हमें बहुत परिसानिया होती है इस दोरान काफी संख्या में एक ग्रामेट मौजूद रहे कि मिलेगा 250 से लेकर आप 250 रुपाल ने एक हजार रुपया महिना के अलावा इससे कम कोई रुपया जमाना नहीं नहीं एक हजार रुपय मन्थली गराब जमा कर रहे हैं 15 साल तर तो आपका एक राक आसे जार रुपया होगा तो आपको मिलेगा बहुत अच्छी स्कीम बहुत अच्छी है तो बहुत अच्छा रहे हैं आपकी कंपूर्टरम पढ़ाएगी कंपूर्टरम पढ़ने के बाद साही डाक आपके गाम बुत्रण की जाएगी सब हम लोगों को मिल जाएगी मैंनाम रामसंकर है ओवर्शेर